महिला की निर्वस्त्र कर पिटाई, नहीं आए बचाने के लिए लोग। अपमान से आहत पति ने की खुदकुशी। देखे पूरी कहानी गुनहगार में। महिला उत्पीड़न के मामले अक्सर सामने आते रहते हैं, लेकिन आज जो मामला सामने आया है वो कई सवाल खड़े करता है। विकसित होते राष्ट्र में इस तरीके की तस्वीरें सामने आना वाकई शर्मनाक है। नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे शो गुनहगार में। मैं हूं आपके साथ जुहैब नसीम। विकास की राह पर चलते समाज में मंदसौर के गांव से मातम की तस्वीरें सामने आई है और ये मातम इसलिए पसरा हुआ है क्योंकि यहाँ के लोगों की आंखें 10 साल की मासूम लड़की, 8 साल के बच्चे और उनके पिता को याद करते हुए आंखें नम हैं।
कुछ दिनों पहले ही पिता और उनके दोनों बच्चों के शव एक पेड़ से लटके हुए मिले थे। आपको बता दें कि लाश के पॉकेट से एक सुसाइड नोट भी बरामद हुआ है, जिसमें उस घटना का जिक्र किया गया जो तीन महीने पहले उनकी पत्नी के साथ घटी थी, जहां उनकी पत्नी को निर्वस्त्र करके पीटा गया था।
आपको बता दें कि लोगों ने पुलिस पर आरोप भी लगाया कि पुलिस ने मामले को दबाने की कोशिश की और तीन महीने पहले जो एफआईआर दर्ज हुई थी उसमें इन बातों का उल्लेख भी नहीं किया गया था।
ये एफ दर्ज करवाने इन्होंने इनके साथ जो घटना हुई इन्होंने पूरा बताया, निर्वस्त्र का भी बताया, इनको मारपीट नंगी करके घुमाया, सारा इन्होंने पुलिस को सारा उल्लेख बताया। पर प्रशासन और पुलिस ने क्या है कि उसमें निर्वस्त्र का कोई लेख लिखा ही नहीं। और ये औरत थी, इनको कोई पता नहीं था इस बात का कि मतलब क्या लिखना है, क्या पढ़ी लिखी औरत नहीं थी, तो इन्होंने जो जो नाम बताया वो नाम उन्होंने लिखा ही नहीं एफ I R में और उचित कार्रवाई नहीं की इन्होंने इनके ऊपर।
पीड़ित महिला का आरोप है कि उसके साथ एक घंटे तक मारपीट की गई। पीड़ित महिला ने बताया कि वो गेहूं पिसाने के लिए मील पर जा रही थी। वहीं 11 और 10 बजे के बीच महिला चौराहे पर बैठी हुई थी और अब शुरू होता है महिला के साथ उत्पीड़न का मामला।
इन आरोपों के बारे में स्थानीय पुलिस का कहना है कि पहले झगड़ा महिलाओं के बीच हुआ था। तो आइए आपको सुनाते हैं पुलिस ने क्या बताया।
पृष्ठभूमि का जो कारण था उसमें बेसिकली करीब तीन महीने पहले महिलाओं महिलाओं का आपस में झगड़ा हुआ था। उसमें बेसिकली जो मृतक की पत्नी है और जो आरोपी है राजू भाई, उसकी पत्नी है लीला बाई। तो लीला बाई को ये जानकारी मिली थी कि राजू भाई, राजू जो राजू है आरोपी और मृतक की पत्नी के संबंध है, इस बात को लेकर लीला बाई का झगड़ा हुआ था और महिलाएं महिलाएं दोनों आपस में लड़ी थी, जिस पर से थाने पर रिपोर्ट आई थी। तो हमने महिला की रिपोर्ट पर से राजू की पत्नी लीलाबाई पर एफआईआर रजिस्टर्ड की थी मारपीट गाली गलौज धाराओं में।
पीड़ित महिला का आरोप है कि उसके साथ एक घंटे तक मारपीट की गई। पीड़ित महिला ने बताया कि वो गेहूं पिसाने के लिए मील पर जा रही थी। वहीं 11 और 10 बजे के बीच महिला चौराहे पर बैठी हुई थी और अब शुरू होता है महिला के साथ उत्पीड़न का मामला।
महिला को ये मालूम नहीं था कि महिला के साथ उन लोग अकेली पाकर झगड़ा करने लगेंगे। हालांकि आरोपियों के पास सामान भी मौजूद थे। इतना ही नहीं, महिला के पास जो भी कुछ था उन्होंने छीन लिया। यहाँ तक कि महिला का जेवर, पैसा और महिला का कपड़ा भी उतरवा दिया। महिला ने यह भी कहा कि जब हमला हो रहा था तो उसको बचाने के लिए कोई भी नहीं आया।
गेहूँ लेके मैं मेलखेड़ा जा रही थी पिसाने के लिए, तो ग्यारह दस के बीच में मैं चौराहे पे बैठी थी। तो चौराहे पे बैठने के कारण मेरे को पता नहीं था कि ऐसा झगड़ा किएंगे वो मेरे साथ में। तो वो सब मिल को मेरे को एकली के देख कर सबने मेरे ऊपर हमला की लिया। तो उनके पास में सब सामान भी थे, कोई के पास में छर्री थे, कोई के पास में दांत लेते। तो उसने बिल्कुल मेरे को एक तार भी नहीं रखा। मेरा पैसा था वो भी छीन लिया, मेरा जेवर था पास में वो भी छीन लिया, कुछ भी नहीं रखा, बिल्कुल मेरा बिल्कुल नंगी कर दी मैंने, एक भी कपड़ा नहीं लिया। तो उनने मारपीट की है मेरी एक घंटा तक।
वहीं पीड़ित महिला की सास ने बताया कि वहां पर बस भी रुकी थी और आसपास घर भी मौजूद थे, लेकिन कोई भी बचाने के लिए नहीं आया।
कोई भी नहीं आया। है तो न रही था वहाँ मोटर बस भी रुकी थी, एक डंपर भी रुकिया था और उसके पड़ोसी का घर वाला था नहीं, ये भी पास में बैठा था, पर बचा ही नहीं लेकिन उसने।
तो अभी आपने देखा कि एक महिला के साथ किस तरह से अत्याचार हुआ, जो कि सरासर गलत है। अब आप जरा सोचिए, इंसान की सोच कितनी गंदी हो चुकी है। अगर आपके आसपास भी इस तरह की घटना होती है तो आप इसे रोके, ना ही वहां पर खड़े खड़े देखें। फिलहाल के लिए अब हमें दीजिए इजाजत, हम फिर क्राइम की स्टोरी लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए आप देखते रहे NBharat.